नमस्कार। बहुत सी लड़कियों को व महिलाओं को मासिक धर्म के समय उनको एक दो दिन पहले ही नाभि से निचले हिस्से में पेडू जिसे हम बोलते हैं उसमें दर्द उठ जाता है और वो दर्द से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। उसे हम कटिशूल के नाम से जानते हैं, कष्ट आर्तव के नाम से जानते हैं, या मान लीजिए उसको Dysmenorrhea के नाम से भी जाना जाता है। बहुत सी लड़कियों को या महिलाओं के इस दौर से गुजरना पड़ता है। कुछ महिलाओं या लड़कियों को कम मात्रा में दर्द होता है उस समय, कुछ महिलाओं को बहुत ज़्यादा दर्द होता है, कुछ के लिए तो ये दिन एक किस्म से नर्क के समान हो जाते हैं, इतना ज़्यादा दर्द होता है, इंजेक्शन वगैरह लगवाती हैं, तरह तरह के उपचार करती हैं, मगर उनको आराम नहीं आता। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे आप इस दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। अब इसके लक्षण बताए तो ज़्यादातर लड़कियों या महिलाओं को क्या होता है कि मासिक धर्म शुरू होने के एक दो दिन पहले या मासिक धर्म के दौरान उनको बहुत तेज़ दर्द होता है और नाभि से नीचे शुरू होता है और ये जांघों तक जाता है, पीछे कमर तक जाता है। उस समय दर्द तो तंग करता ही करता है, साथ में घबराहट महसूस होती है, कमज़ोरी महसूस होती है, शरीर में दर्द और थकावट बहुत ज़्यादा महसूस होती है, स्वभाव में चिड़चिड़ापन हो जाता है। कुछ लड़कियों या महिलाओं को क्या होता है कि ये दर्द ऊपर की ओर आता है, कलेजे पे आता है, जिससे जी मिचलाना या उल्टी जैसा मन होना, सिर में दर्द होना, सिर में चक्कर महसूस करना, शरीर में कमजोरी, घबराहट, बेचैनी तो होती होती है, साथ में ये दर्द बहुत ज़्यादा तंग करती है। ज़्यादातर लड़कियों को, महिलाओं को ये दर्द दो से पाँच दिन तक तंग करता है, किसी को दो दिन, किसी को तीन दिन, किसी को चार दिन, किसी को पाँच दिन तक रहता है। कुछ लड़कियों को या कुछ महिलाओं को देखा जाता है कि इस समय दस्त लग जाते हैं, पेड़ों में दर्द तो होता ही होता है मगर उस समय दस्त भी लग जाते हैं। कुछ महिलाओं या लड़कियों को उस समय मासिक धर्म के समय पेडू में दर्द के साथ साथ कब्ज की शिकायत हो जाती है। कुछ महिलाओं को देखा जाता है कि मासिक धर्म के समय पेडू में दर्द होता है और मासिक धर्म कम मात्रा में आता है या रुक रुक के आता है। कुछ महिलाओं को पेडू में दर्द के साथ मासिक धर्म ज़्यादा मात्रा में आता है। ये सब तो इसके लक्षण देखे जाते हैं। अब मैं आपको इसके कारण बता देता हूँ। ज़्यादातर लड़कियों या महिलाओं को देखा जाता है कि उनका प्रोस्टाग्लैंडिन नाम का हार्मोन्स जो है जितना बनना चाहिए उससे ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में बनने लग जाता है। इस हार्मोन्स का काम क्या होता है कि ये बच्चेदानी को सिकुड़ाता है, मगर ये ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में बनने लग जाता है तो ये गर्भाशय को ज़्यादा मात्रा में सिकुड़ाता है, जिससे मांसपेशियों में, गर्भाशय की मांसपेशियों में ऐंठन पैदा होती है, जिसे हम क्रैम्प कहते हैं। उसकी वजह से लड़कियों को या महिलाओं को पेडू में दर्द उठता है और वो बहुत ज़्यादा परेशान और बेचैन हो जाती हैं। कई लड़कियों में या महिलाओं में देखा जाता है कि योनि द्वार पे या मूत्र मार्ग पे या बच्चेदानी में उनके सूजन की शिकायत होती है या इन्फेक्शन की शिकायत होती है, उसकी वजह से उनको मासिक धर्म के समय पेडू में बहुत ज़्यादा दर्द उठ जाता है। इसी तरह कई महिलाओं या लड़कियों को देखा जाता है कि उनके ओवरी के ऊपर या फेलोपियन ट्यूब के ऊपर या यूट्रस के ऊपर गांठ उत्पन्न हो जाती है, जिसे सिस्ट भी कहते हैं, या फाइब्रॉइड की शिकायत हो जाती है, जिसकी वजह से उनको मासिक धर्म जब आता है उस समय में उनको काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है। कई लड़कियों को या कई महिलाओं को क्या होता है कि बाज़ार का तला फला ज़्यादा खाती हैं या वसा युक्त आहार का ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं या मीट अंडे का ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं, ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल करती हैं और सारा दिन में एक्सरसाइज वगैरह या व्यायाम वगैरह नहीं करती, खा के सो जाती हैं, खा के बैठ जाती हैं। या कई लड़कियों को तो मैंने देखा है कि खाना खा के पढ़ने के लिए बैठ जाते हैं, तो उसके कारण भी उनके मासिक धर्म के समय पेडू में सूजन हो जाती है, पेडू में उसके कारण उनको माहवारी के समय काफ़ी ज़्यादा दर्द का सामना करना पड़ता है। अब कई लड़कियों या कई महिलाओं में जो ज़्यादातर पेशेंट हमारे पास आते हैं, देखा जाता है कि दूध नहीं लेती हैं, मक्खन मलाई नहीं लेती हैं। इसी तरह विटामिन्स युक्त जो हमारे फल फ्रूट होते हैं या सलाद होते हैं या ड्राई फ्रूट होते हैं, ये नहीं खाती। वो इसलिए नहीं खाती क्योंकि उनका वज़न बढ़ जाएगा। तो उस चक्कर में भी क्या होता है, शरीर में हड्डियों में कैल्शियम, विटामिन डी और विटामिन्स की कमी हो जाती है, जिसके कारण उनको मासिक धर्म के समय काफ़ी ज़्यादा पेडू में दर्द का सामना करना पड़ता है। अब मैं आपको उपचार बताता हूँ। सबसे पहले घरेलू उपचार बताऊँ। घरेलू उपचार में सबसे पहला नंबर आता है ग्रीन टी का। ग्रीन टी आप नींबू वाली भी पी सकते हैं सुबह शाम, या ख़ास तौर पे अदरक वाली जिसे जिंजर बोला जाता है, वो वाली ग्रीन टी आपके लिए सुबह शाम पीना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप उसमें हल्का सा स्वाद अनुसार मीठा, जितना आपको मीठा पसंद है उतना देसी खांड, चीनी की जगह देसी खांड डालें या शहद डाल के, आप दोनों में से कोई एक चीज़ डाल के सुबह शाम इस्तेमाल करेंगे तो उस समय आपको दर्द की शिकायत नहीं तंग करेगी। अब दूसरा घरेलू उपचार बता रहा हूँ। सबसे पहले आपने क्या करना है, अजवाइन चौथाई चम्मच लेना है। आपने चम्मच कौन सा लेना है, टीस्पून जिसे कहते हैं। इसी तरह जीरा मसाला जो हम सब्जियों में डालते हैं ना जीरा, वो वाला जीरा चौथाई चम्मच, वो भी टीस्पून वाले से आपने वो चौथाई चम्मच लेना है। इसी तरह एक इंच का टुकड़ा अदरक का लेना है, अगर ताज़ी है तो भी ठीक है, नहीं तो जो सूखी हुई है जिसे हम सोंठ कहते हैं वो भी आप एक इंच का टुकड़ा लेके उसको थोड़ा सा कूट के एक बर्तन में एक कप पानी डाल के और ये सभी चीज़ें डाल के अच्छे से उबालना है। जब उबल उबल के आधा कप पानी बच जाए उसे नीचे उतार के स्वाद अनुसार उसमें मीठा देसी खांड या शहद या मीठा पसंद नहीं है कोई बात नहीं, आप उसमें सेंधा नमक स्वाद अनुसार मिला के सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करना है। और कब से इस्तेमाल करना है, जैसे आपको पता है कि मासिक धर्म मेरा कल से या परसों से शुरू होने वाला है, तो दो दिन पहले ही आपने इसका इस्तेमाल शुरू कर देना है। और जब तक मासिक धर्म ख़त्म नहीं होता, जिस किसी को तीन दिन, किसी को चार दिन, किसी को पाँच दिन या किसी को छः दिन रहते हैं मासिक धर्म, या किसी को सात दिन भी रह जाते हैं, जब मासिक धर्म खत्म हो तभी आपने इस काढ़े का इस्तेमाल बंद करना है। इसको करने से आपके एक तो हार्मोन्स जितनी मात्रा में बनना चाहिए उतनी मात्रा में बनेगा, और दूसरे नंबर में आपके बच्चेदानी पे कभी भी क्रैम्प नहीं पड़ेंगे, ऐठन नहीं आएगी जिसकी वजह से सूजन नहीं आएगी और इन्फेक्शन नहीं होगा, जिसकी वजह से आपको किसी तरह की परेशानी का सामना भी नहीं करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात, इस उपचार के साथ साथ आप कोशिश करें कि गर्म पानी बोतल में डाल के सिकाई भी कर सकते हैं। गर्म पानी बोतल में डाल के, आजकल तो हीटिंग पैड आ गए हैं, आप उसको लगाइए, वो हीट हो जाता है और उसके बाद उसके सिकाई कर सकते हैं। सुबह शाम सिकाई करने से भी काफ़ी ज़्यादा लाभ होता है। अब मैं आपको आयुर्वेदिक उपचार बता रहा हूँ। आयुर्वेदिक उपचार में सबसे पहले क्या करना है कि एक चम्मच आपने मेथी के बीज लेने हैं, एक चम्मच सोया बीज लेने हैं। नाम मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, एक चम्मच मेथी के बीज लेने हैं, एक चम्मच सोया बीज लेने हैं और एक इंच का अदरक का टुकड़ा लेना है। अगर अदरक नहीं है आपके पास, सौंठ है, अदरक को सुखाकर बनाया जाता है जिसे हम सौंठ कहते हैं, तो वो भी एक इंच का टुकड़ा लेके उसे कूट के और एक बर्तन में तीनों चीज़ों को डाल के एक कप पानी डाल के अच्छे से उबालें। जब उबल उबल के आधा कप बच जाए ना, उसे नीचे उतार के और बिल्कुल हल्का सा गुनगुना रहने दे, उसे छान ले। उसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक या मीठे में मिलाना चाहते हैं तो देसी खांड या शहद मिला के खाना खाने के एक घंटे बाद सुबह शाम इस्तेमाल करने से किसी भी कारण से अगर आपको पेड़ू में दर्द हो रहा है मासिक धर्म के समय, तो उसमें बहुत जल्दी आराम मिलेगा। अब ये उपचार करना कब है ये बताए तो मासिक धर्म शुरू होने से दो दिन पहले करना है और मासिक धर्म खत्म हो जाए तब तक इस उपचार को करना है ताकि आपको पूरा लाभ मिल सके। इसके साथ सिकाई जरूर करनी है। अब मैं आपको दूसरा आयुर्वेदिक उपचार बता रहा हूँ। दूसरा आयुर्वेदिक उपचार में क्या है कि आपने पाँच पत्ते अमरूद के लेने हैं और उसे एक बर्तन में डालना है। एक इंच का अदरक का टुकड़ा लेना है या पूरे पाँच इंच का आपने अशोक की छाल लेनी है। लगभग तीन इंच ये हो गया और पाँच इंच इतनी, अगर इतनी भी हो जाए छः इंच तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अशोक की छाल लेके कूट ले, उसको क्या करना है आपने दो कप पानी में डाल के, दो कप पानी उस बर्तन में डाल के अच्छे से उबालें। जब उबल उबल के पानी सिर्फ एक कप रह जाए, उस पानी को नीचे उतार के जब ठंडा सा हो जाए उसको छान के उसमें स्वाद अनुसार अगर नमकीन पसंद है आपको सेंधा नमक मिला के ले सकते हैं, अगर मीठा पसंद है तो देसी खांड या शहद मिला के सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करने से किसी भी कारण से अगर आपको पेडू में दर्द होता है मासिक धर्म के समय तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके साथ आप चार जो सिकाई बताई है उसमें से कोई एक सिकाई जरूर करना ताकि आपको पूरा लाभ मिले। ये आपने कब से शुरू करना है? मासिक धर्म शुरू होने से दो दिन पहले शुरू करना है और मासिक धर्म जब तक खत्म ना हो तब तक इस उपचार को सुबह शाम करना है ताकि आपको पूरा लाभ मिल सके और आप बिल्कुल ठीक हो सके। अब मैं आपको रेडीमेड उपचार बता रहा हूँ। रेडीमेड उपचार उनको बताया जाता है जिनका समय का अभाव होता है। रेडीमेड उपचार में अशोकारिष्ट और दशमूलारिष्ट, ये किसी भी कंपनी की लेके आप तीन चम्मच अशोकारिष्ट, तीन चम्मच दशमूलारिष्ट एक कप पानी में डाल के सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करना है। और ये लगातार मासिक धर्म शुरू होने से पहले 21 दिन तक लगातार करना है, यानी कि एक महीने में 21 दिन लगातार करना है। जैसे मान लीजिए कि आज मासिक धर्म खत्म हुआ तो आप इसका इस्तेमाल आज से शुरू कर दीजिए और जैसे मासिक धर्म इस दवाई को लेते लेते 21 दिन हो गए उसके बाद इसको बंद कर दीजिए। उसके बाद आपको मासिक धर्म शुरू हो जाएगा और उस समय आपको पेड़ू में दर्द बिल्कुल भी नहीं होगा। कईयों को क्या होता है, पूरी पीछे हिस्ट्री आ रही होती है, जैसे कि उनकी मदर को, मदर की मदर को, जिसे हम हेरिडिटरी बोलते हैं, अनुवांशिक भी बोला जाता है, जिसके कारण उनको हमेशा मासिक धर्म के समय पेड़ू में सूजन हो जाती है, दर्द होने लग जाता है और बहुत परेशान हो जाते हैं। तो इसको करने से कुछ समय तीन से छः महीने लगातार लग, लगेंगे तो सही, मगर ये हमेशा के लिए, ज़िंदगी भर के लिए बिल्कुल ठीक हो जाओगे आप। और एक बात बताना चाहूँगा मैं आपको कि मैं हर वीडियो में आपको तीन उपचार बताता हूँ, घरेलू उपचार, आयुर्वेदिक उपचार और रेडीमेड उपचार। तो इन तीनों में से केवल आपने एक उपचार करना है, तीनों उपचार को नहीं करना है। जो आपको पसंद हो वो उपचार करके आप लाभ उठा सकते हैं, मगर उस उपचार के साथ आप सिकाई जरूर करें ताकि आपको पूरा लाभ मिल सके और आप बिल्कुल ठीक हो सकें। अब मैं आपको परहेज़ बता देता हूँ, क्योंकि बिना परहेज़ के कोई दवा असर नहीं करती। तो सबसे पहला परहेज़ बता रहा हूँ कि बाज़ार का तला फला आपके लिए मना है। घी, मक्खन, मलाई, रबड़ी, ये सब आपके लिए मना है। इसी तरह कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल करना आपके लिए ख़ास तौर पे कहूँगा कि कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल करना है, बर्फ़ का इस्तेमाल करना है, फ्रिज में रखी हुई चीज़ों का इस्तेमाल करना आपके लिए मना है। कुछ लड़कियां या कुछ महिलाएं धूम्रपान करती हैं या शराब का इस्तेमाल करती हैं तो उनके लिए ख़ास तौर पे कहूँगा कि ये भी आपके लिए मना है। कुछ महिलाएं या कुछ लड़कियां नॉनवेज ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं तो उन लो उन लड़कियों या उन महिलाओं को कहना चाहूँगा कि नॉनवेज भी इसमें खाना आपके लिए मना है। जो लड़कियां या महिलाएं तनाव युक्त माहौल में रहती हैं, तनाव ज़्यादा रखती हैं, उनको कहना चाहूँगा इसमें ख़ास तौर पे टेंशन लेना मना किया जाता है। इसी तरह जो ज़्यादा देर तक बैठी रहती हैं या खाना खाया सो गए, खाना खाया बैठ गए, पढ़ती भी हैं तो लेट के पढ़ती हैं, पढ़ती बैठ के पढ़ती हैं, तो उनके लिए कहूँगा कि आप कम से कम पूरे दिन में एक घंटा किसी भी तरह की एक्सरसाइज में ज़रूर दें, चाहे आधा घंटा सुबह आधा घंटा शाम को ज़रूर दें, आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी है। अब जो आपके लिए फ़ायदेमंद है मैं वो बताता हूँ। सबसे पहले तो इसमें सिकाई करना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। पेडू में सिकाई, नाभि से निचले हिस्से में सिकाई करना बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। कुछ महिलाओं को या कुछ लड़कियों को ऊपर की तरफ अगर दर्द होता है तो ऊपर भी सिकाई कर सकते हैं। सिकाई के तरीके मैंने आपको चार तरह के बताए हैं, उन चारों में से जो आपको पसंद हो वो कर लेना। तेल, सरसों का तेल आता है ना, वो हल्का सा कटोरी में गर्म करके उससे मालिश करना भी पेडू में अच्छे से फ़ायदेमंद होता है, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। सुबह शाम आधा घंटा सुबह आधा घंटा शाम को पैदल चलना या जॉगिंग करना या किसी भी तरह की एक्सरसाइज करना बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। कहते भी हैं कि जो महिलाएं या लड़कियां एक्सरसाइज ज़्यादा करती हैं उनको ये परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। हरी साग सब्जियों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, सलाद का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, फल फ्रूट का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, हरी साग सब्जियों से बने सूप का इस्तेमाल ज़रूर से ज़रूर करें। गुनगुना पानी पीना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है, गुनगुने पानी से नहाना आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मौसम अनुसार जो फल फ्रूट आते हैं उसका इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। इसी तरह फल फ्रूट जो मौसम अनुसार है उनका रस, जूस जिसे बोलते हैं, वो पीना आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दूध का इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद है, पनीर का इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद है, दही का इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद है। मगर मासिक धर्म के दौरान इन चीज़ों का इस्तेमाल मत करें। मासिक धर्म में अगर दूध पीना भी है तो उसमें हल्दी डाल के या दालचीनी डाल के इस्तेमाल करें तो बहुत अच्छा लाभ होगा। और दिनों में मासिक धर्म से पहले जो दिन होते हैं उन दिनों में अगर आप पर्याप्त मात्रा में दूध लेते हैं, पनीर लेते हैं, दही का इस्तेमाल करते हैं तो इससे शरीर में कैल्शियम भी बनेगा, विटामिन्स भी बनेगा, विटामिन डी भी बनेगा, जिसके कारण आपको क्या होगा कि उस समय पेडू में दर्द की शिकायत नहीं होगी और आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। हरी साग सब्जियां, फल फ्रूट खाएंगी तो उससे भी शरीर में विटामिन्स ज़्यादा बढ़ेगा, तो उससे भी आपको पेडू में दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा, आपका हार्मोन्स भी संतुलन रहेगा और आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। इसी तरह बादाम, भीगे हुए बादाम खाना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। केला हो गया, सेब हो गया, फ्रूट में तो सारे फ्रूट आ जाते हैं, आपके लिए फ़ायदे बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इस तकलीफ़ में दालों का इस्तेमाल करना भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। ख़ास तौर पे हरी मूंग का, जो छिलके वाली मूंग होती है ना, उसका इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। और दोस्तों लास्ट में इतना ही कहना चाहूँगा कि मेरे बताए गए इन नुस्खों से अगर आपको पूर्ण लाभ मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको पूर्ण लाभ नहीं मिलता तो आप नज़दीकी डॉक्टर से या हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।